हेलो हेलो हेलो। तो आइए आज बताते हैं आपको कि आप बचे हुए खाने का क्या कर सकते हैं। यदि आपके पास भी दाल अधिक बन गई हो तो आप उसको दोबारा कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये देखते हैं आज की वीडियो में। तो ये कट गए हैं प्याज,
फिर दाल को भी दिक्कत है।
ये पैन में गया घी। अब देखिए ये लग गया है hing का तड़का। अब इसमें जा रहा है jeera, ये गया प्याज, ये आई dal. तो बचे हुए खाने को हमेशा यूज़ कर लें, उसे वेस्ट ना जाने दें। थोड़ा पानी, अब इसमें लाना है उबाल। उबाल के साथ थोड़ा डल गए इसमें मसाले और अब आ गया इसमें धनिया। ये देखिए हो गया मील तैयार। तो चलिए देखते हैं, ये जो Bachi Hui Daal मेरी सैनी ने छौंकी है और इसमें लगाया है इसने जो प्याज का और जीरे का तड़का, hing वो भी डाली थी। तो अब हम देखते हैं, साथ में इसने मुझे दिया है muli ka achar. बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ये लाजवाब, उम्दा।